C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का बाईसवां पाठ, Dayan bayan. यहाँ हाथ का एक चित्र बना है, उस पर अपनी हथेली रखो, अंगूठे पर अंगूठा और उंगलियों पर उंगलियाँ। तुमने जो हाथ चित्र पर रखा है वह तुम्हारा दायां हाथ है। अब अपना दूसरा हाथ कॉपी के पन्ने पर रखो और दाएँ हाथ से उसके किनारे किनारे पेंसिल चलाकर चित्र बनाओ। इस बार तुमने जिस हाथ का चित्र बनाया है वह तुम्हारा बायां हाथ है। करो दायां हाथ आगे, करो दायां हाथ पीछे, करो ये ऊपर नीचे और थोड़ा मुस्कुराओ, आएगा फिर मज़ा। करो बायां हाथ आगे, करो बायां हाथ पीछे, करो ये ऊपर नीचे और थोड़ा मुस्कुराओ, आएगा फिर मज़ा। इसी तरह अब दाएँ पैर और बाएँ पैर के लिए भी गाओ। अब देखो और बताओ कि कक्षा में तुम्हारी बाईं ओर क्या है, तुम्हारे पीछे क्या-क्या है, तुम किसके बाईं ओर बैठे हो, तुम्हारी दाईं ओर क्या है, तुम्हारी दाईं ओर कौन बैठा है, तुम्हारे आगे क्या है, तुम किसके दाईं ओर बैठे हो। यहाँ रुचिरा का एक चित्र है। रुचिरा खाली स्थान के बीच में बैठी है। अब तुम इसी चित्र में बनाओ रुचिरा के पीछे किताब का चित्र, रुचिरा के आगे पेड़ का चित्र, रुचिरा की दाईं तरफ किसी जानवर का चित्र और रुचिरा की बाईं तरफ कुर्सी का चित्र। अब रुचिरा को घर से स्कूल पहुंचाओ। यहाँ एक चित्र दिया गया है रुचिरा के घर से स्कूल तक का रास्ता। अब रुचिरा के घर से स्कूल तक का रास्ता रंगीन पेंसिल से दिखाओ। रुचिरा के घर के दाईं तरफ हैं एक hand पंप, hand पंप घर, पेड़। आगे जाते हैं तो दाईं तरफ है पार्क, कुआँ। रुचिरा के घर के सामने है डाकघर, बस स्टॉप, अस्पताल। और आगे जाते हैं तो है दुकान, पेड़ और स्कूल। आपको बताना है रुचिरा को घर से स्कूल तक के रास्ते में कौन-कौन सी जगह और चीज़ें मिलेंगी, उनके नाम लिखो। इनमें से कौन सी चीज़ें और जगह दाईं ओर मिलेंगी और कौन सी बाईं ओर। रुचिरा को घर से स्कूल जाते समय कुल कितनी बार मुड़ना पड़ेगा?
तुमने रास्ते में कई तरह के निशान देखे होंगे, जैसे अस्पताल का रेड क्रॉस का निशान। क्या तुम बता सकते हो कि ये निशान क्यों बनाए जाते हैं? यहाँ एक सूची बनी है, इसमें से तुम अपनी इच्छा से कुछ निशान बनाओ। ये निशान पहले वाले निशानों से अलग बनाना। इन निशानों को नक्शे में भी बनाओ। सूची है रुचिरा का घर, स्कूल, डाकघर, पेड़, अस्पताल, बस स्टॉप, कुआँ, दुकान, गेट, घर। तुमने अस्पताल पर रेड क्रॉस चिन्ह देखा होगा। इस चिन्ह की मदद से बिना पढ़े ही अस्पताल को पहचाना जा सकता है। ऐसे और कौन-कौन से चिन्ह तुमने अपने आसपास देखे हैं? उनके चित्र बनाओ और ये भी बताओ कि ये क्या दर्शाते हैं। जैसे एक चिन्ह और वो क्या दर्शाता है। नक्शे में दिखाए गए निशानों की सूची ध्यान से देखो और लिखो। घर, उसका निशान, पेड़, उसका निशान, हैंडपंप, उसका निशान, गेट, उसका निशान, कुआँ, उसका निशान, बस स्टॉप, उसका निशान, डाकघर, उसका निशान, अस्पताल, उसका निशान, दुकान, उसका निशान, स्कूल, उसका निशान। अब बताओ, नक्शे में कितने घर हैं? नक्शे में कितनी दुकानें हैं? नक्शे में कितने पेड़ हैं? नक्शे में कितने हैंडपंप हैं? स्कूल पोस्ट ऑफिस के पास है या अस्पताल के पास? बस स्टॉप के पास क्या है? यदि नक्शे के साथ सूची ना होती तो तुम क्या नक्शा पढ़ पाते? गणित में जो चिन्ह तुमने सीखे हैं उन्हें लिखो। आपके घर से स्कूल के रास्ते में आने वाले स्थानों को चिन्हों के द्वारा दर्शाओ। आप अपनी पसंद के चिन्ह प्रयोग कर सकते हो। Dayan bayan. अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.